तो मिने दोस्तों यहाँ पे जैसे कि आप सभी देख सेकते हों मैंने जो विडियो बनाया है जो मैंने लोफी सॉंग क्रियेट किया है उसे मैं जैसे यहाँ पे अपलोड करता हूँ अपलोड होने के बाद थोरा सवेट करते हैं और जैसे हमारा चेक इन कपलिट हो जाता है भाई इंस्टेट के इंस्टेट देख सकते हो यहाँ पे कोई भी कॉपीराइट क्लेम नहीं आया हमने दूसरों का सउंग डाउलोड करके यहाँ पे अपलोड किया है लेकिन भाई कोई भी कॉपीराइट क्लेम हमारे सउंग पे नहीं आया जबकी पहले हम जब भी विडियोज अपलोड करते थे सीधे के सीधे यहाँ पे बता दिया जाता था कि भाई आपका वीडियो जो है copyrighted है और हमें claim दे दिया जाता था लेकिन अप देख सेक्टों कोई copyright claim नहीं आया तो दोस्तों देखो एक बात बता देता हूँ पूरे YouTube पे आपको सबने चूतिया बनाया है ठीक है मैं Paytm category के वीडियो जालता हूँ लेकिन मेरे को उस तरीके के बारे में पता है तो यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा किस तरह से आप वहाँ पे वीडियो अपलोड कर सकते हो यहाँ पे माईक है, यहाँ पे laptop, यहाँ पे एक camera, इधर देख सकते हो एक phone वाला camera, यहाँ पे मैं पूरा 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 तरीका बताऊंगा अब भी देखो ये वीडियो में हो सकते हो 10-20-15 मिनिट मिनिट का वीडियो हो लेकिन आप ये वीडियो देखने के बाद confirm एक song बनाके upload कर सकते हो कोई copyright claim नहीं आएगा कोई problem नहीं आएगा कोई issue नहीं आएगा उससे आप पैसे कमा सकते हो channel monetize भी कर सकते हो पूरा का पूरा तरीका बताऊंगा अभी मेरे दोस्तों जिसको भी काम करना है बिस्वास हो पूरा का पूरा विडियो देखो अगर बिस्वास ना हो विडियो चोड़के आप जा सकते हो आपको साथ साथ प्र además क्योंकि मेरे भाई जब मैंने पहला विडियो डाला था उसमें मैंने बस इतना बताया था कि मैं बता दूंगा किस तरह से लोफी सॉंग बनाया चाहता है मेरे हर एक वीडियो पे मेरे दोस्तों ने कॉमेंट करके बोला कि भाई कब बनाओगे वीडियो कब बनाओगे मेरे नाक में दम करके रख दिया है आज फाइनली मैं पहले हमें जो है कुछ करना पड़ेगा किस चीज का ग्यान हर चीज में ग्यान होता है अगर आपको कुछ भी सीखना है ना सबसे पहले आपको एक बहुत ही महान बेक्ती ने कहा था अगर आपको कोई भी ग्यान लेना है तो सबसे पहले अपने आपको समर्पन करना पड़ेगा अपने गुरू के सामने तो अगर आप समर्पन कर सकते हो तो कर दो वीडियो को एकदम डिटेल में देखना एक भी पॉइंट मिनस्मत करना ठीक है क्यूंकि मेरे भाई देखो अगर मेरे को बगबग करना होता तो मैं भाई 40 मिनट का वीडियो बनाता, यहाँ पे 10-15 मिनट, 20 मिनट में नहीं डिपटारता, ठीक है, मेरे पास टाइम नहीं है, मेरे को 30 मिनट, 40 मिनट का वीडियो एडिट करने का बिल्कुल भी शौक नहीं है, अभी मैं फटा-फट बताऊंगा, अगर समझना आ है तो repeat क करके देख लेना, ठीक है, यहाँ पे क्या करना है? सबसे पहले, pin, paper आपको नहीं चाहिए, मेरे को चाहिए, आप जोए यहाँ पर ध्यान से देखना, तो मिनट, यहाँ पे सबसे हैले आपको कुछ points पर notice करना पड़ेगा, देखो, अगर हम एक low fee song बनाते हैं, 100% आपको claim आएगा channel delete कर दिया जाएगा यहाँ पर अगर आपको lofi song बनाना है तो उसके लिए आपको multiple song चूज करने होएंगे या तो 2 song चूज कर सकते हो या फिर 3 मालो कि हम 3 song चूज कर लेते हैं एक point clear हो गया दूसरा जो है mix match अगर आप 3 song को choose करते हो तो एक के बाद दो दूसरे के बाद तीसरे है ऐसे song आप नहीं लगा सकते यहाँ पर क्या गरना होगा हर song में part होता है मालो के सरिया तेरा इश्क है ठीक है मैं तो रंग रंग जाओं ठीक है यह एक part हुआ के सरिया तेरा इश्क है पिया कि किस तरह से उन सारे parts को एक दूसरे में match किया जाए ताकि यहाँ पर हमारा एक नया content create होके आए और YouTube खुद कहता है अगर आप कोई भी नया content create करते हो तो वहाँ पर आपको किसी का बापना copyright strike दे सकता है और नहीं आपको claim दे सकता है क्योंकि वह fair usage के policy में आता है तो यहाँ पर मानलो की यह तीन song है ठीक है यहाँ पर यह तीन song है तो यहाँ पर हम क्या करेंगे हर तीन song में देख से यहाँ पर कागज की सिहाई से लिखी के सिरिया नाम जो भी है यहाँ पर कट कर लिया उसके बाद थोरा सा line है उसके बाद जो जब line खतम होता है फिर cut किया उसके बाद फिर खतम होता है फिर cut किया उसके बाद फिर खतम होता है फिर cut किया तो इस तरह से आपको जए मानलो एक Hindi song हो गया एक English song गया, अगर दोस्तो चार song बना रहे हो तो दो Hindi, दो English होना, तो अगर दोस्तो तीन song का बना रहे हो तो एक English, दो Hindi song भी हो चलेगा, तो इस तरह से आपको हर एक song में जो जहाँ चाहां लगे कि हाँ यहाँ पर parts cut होके divide हो सकते हैं, उन्हें cut कर लेना है, उसके बाद मालो कि आपका यह पहले song का पहला part है, जो कि आप पहले लगाना चाहते हो, तो आप इस last वाले part को पहले लगा दो, ठीक है, यहाँ पर पहले लगा दिया, उसके बाद आपको लग रहा है कि English वाले song में से, आप जो है इस वाले part को काटके यहाँ पर लगाओगे, तो यहाँ प लोगे, तो sad song लोगे, तो sad song का ही match करना, sad song के साथ वो disco dancer match मत करने लगना, तो तीनो sad song होना चाहिए, इस तरह से आपको match करना है, उसके बाद फिर यहाँ से, जितना हो सके, end का part पहले लेके आना है, जो आखरी में lines है, उन्हें पहले लाते जाओ, पहले वाले lines को आखरी म बनाना है, जो कि सुनने में तो अच्छा लगे, लेकिन YouTube उसे नहीं ढूंड पाएगा, कि यह कौन से song का हिस्सा है, अगर आप 30 second से ज़्यादा किसी भी song को use करते हो, तब YouTube वहाँ पे ढूंड लेता है, लेकिन 25 second, 20 second अगर एक song का use करते हो, तो ढूंड नहीं पाता है, तो आप 10-15 मिनट का song बना सकते हो, हर एक song में से 1 मिनट या फिर 40 second का line उठा सकते हो, और इस तरह से आपको total के total मान लो, इस तरह से आप create कर लेते हो, हर एक line इधर आगे पिछे match-match करके, उसके बाद दूस्तों क्या करना है, change pitch, pitch क्या होता है, एक बच्चों के तरह आवाज हो जाता है, अगर आप सामने के तरह बढ़ाओगे, तो बच्चों का आवाज हो जाता है, पिछे के तरह बढ़ाओगे, उसके बाद क्या करना है, make slow, जितना आप slow करोगे song, उतना आपका video तो बढ़ा होता जाएगा, लेकिन दोस्तों सांग का बहुत कम पार्ट आपके video म यूज होगा और ये सुनने में भी अच्छा लगता है लोफी सॉंग बन जाता है और उसी के साथ मेरे दोस्तों यहाँ पर आपको कॉपिराइट का भी टेंशन नहीं होगा यहाँ पर देख से तो बैगराउंड म्यूजिक यह बहुत इंपोर्टेंट है और यह जो है मिक्स म सेट सब्सक्पार म्यूजिक से लगाना उसके साउप्तों सुना तो यह सब बैगराउंड मूजिक है जो की एक सॉंग में भाइल्यू क्र करते हैं और जब आपको कोई भी और यह सकता तो यहाँ पर दोस्तो एड एन बज गया effect effect में क्या डालना है song में रहते रहते कभी-कभी effect आता है ढिचुक ढिचुक या फिर bass आता है या फिर दोस्तो आपको आपने 8D audio सुना होगा जो कि इधर से आके इधर लगता है one by one तब जाके आपका song ready हो जाएगा उस पर कोई copyright नहीं आएगा no copyright ठीक है कोई भी copyright वहाँ पर दे ही नहीं सकता आपको जैसर कि मैंने आपको starting way गड़के दिखाया अभी मैं आपको चलो बनना के दिखाता हूँ लेकिन उससे पहले मेरे भाई तुम शेर नहीं करोगे औरना तुमारे दोस्त भी यही तरीका यूज़ करेंगे तो अब दोस्ते क्या करना है यहाँ पर मैं बता देता हूँ सबसे पहले दोस्तों हम YouTube पे जाते हैं YouTube पे जाने के बाद लोफी सौंग मैं सर्च कर लेता हूँ यहाँ पर देख सकतो हूँ मेरा एक जो सबसे फिब्रेट सौंग है Arkyard और Into Man Meera ठीक है Arkyard और Man Meera का माशप है यह फूल वर्शन है यहाँ पर दोस्तों जो है दोनों सौंग में से जो है इस बंदे ने एक एक मिनट का सौंग उठाया है उसमें background music add ही आया है और song को आगे पिछे काट वगेरा करके जो मैंने आपको बताया वही तरीका इसने use किया है और यहाँ पर देख सकतो है इसके 33 million views आया है 33 million में से कम से कम 1 like इसके subscriber ही बढ़े होंगे 1 like subscriber भी बढ़ जाते है ना तो मेरे भाई अगर आप YouTube के advertisement से पैसा नहीं भी कमाते हो फिर भी आपको promotion का ही पैसा मिलेगा 70-80,000 का 70-80,000 प्रोमोशन का पैसा जो की company खुद आपको contact करके देगी अगर description में अपना phone number डाल दो तो तो दोस्तो प्रोमोशन करके भी पैसा कमा सकते हो यह सबसे बड़ी बात है अगर दोस्तो आपका monetization नहीं भी होता है कोई फ़र्क नहीं पढ़ता यहाँ पर YouTube से पैसे कमाने का बहुत तरीका है तो यह देख से तो इसने जितने भी यहाँ पर song बनाया है हर किसी में इसने mashup add किया है मतलब 2-3 song को add करके लोफी बनाया है तो अभी मैं आपको सिखाता हूँ किस तरह बनाया जाता है simply आपको क्या करना है song पहले download कर लेना है सबसे पहले choose कर लेना आपको song सबसे पहले choose करना बहुत अच्छी बात है अगर बना के upload कर भी देते हो आपको kind master open करना है new project में जाना है new project में जाने केबाद दोसते हो एक background choose कर लेना दोनों song को add कर लेना दोनों song को add करने के बाद दोसतो क्या करने है सबसे पहले तो आपको जाना है यहां पे रुख जौ में दिखाता हूँ यहां पे kind master के अंदर voice के अंदर बहुत सारे effect देखने को मिलेगा voice changer मिलेगा उसके बाद दोस्तो और भी बहुत कुछ मिलेगा ये सब कुछ चाहोता आप change कर सकते हो लेकिन मैं बहुत कम ही इसमें change किया था क्योंकि ज़्यादा तर जो है main effect पड़ता है आपको mix match करने पर mix match पता है न क्या बोला था मैंने उसे के साथ दोस्तो यहाँ पर देख से तो यहाँ पर पीच का option देखने को मिलेगा पीच वाले option में जाने के बाद आपको पीच को कम कर देना है आप कम करके सुन लेना क्योंकि हर song के लिए अलग-अलग पीच काम करता है तो कम करते जाना और सुनना की कौन से में अच्छा लग रहा है उसके बाद दोस्तो जितना कम होगा पीच उतना अच्छा होता है तो जब आप सुन लोगे उसके बाद दोस्तो क्या करना है आपको song को बार-बार सुन लेना है अच्छे से और आपको समझ लेना है कौन सा कट करना है कौन सा कहां बैठाना है तो यहां पर दोस्तों सिंपले आपको कट करते जाना है और जहां जहां का पार्ट आपको लगे कि हां यहां पर मैं बैठा सकता हूँ वहाँ वहाँ पे आप जो है उस पार्ट को चिपका देना चिपका चिपका के एक अच्छा सा जो है सौंग बना लेना उसके बाद दोस्तों उसे एक्सपोर्ट करना है एक्सपोर्ट करने के बाद दोस्तों फिर से आना है काइन मास्टर पर न्यू प्रोजेक्ट ओपिन करना है और उस वीडियो को आपको एड़ कर लेना है ठीक है अब मैंने सबसे पहले आपसे वीडियो बनावा आया है सॉंग एड़ करके क्योंकि इसी की हमें सबसे ज़्यादा जरूरत है अब वीडियो एड़ करने के बाद दोस्तो इसे हम सलो करेंगे सबसे पहले जाएंगे सलो वाले option पर, speed पर इस speed पर जाने के बाद हम इसे simply थोड़ा अश्या slaw करेंगे ज़्यादा slow करेंगे तो गंटा अच्छा नहीं लिगता थोड़ा slow कर लेगा ठीक है और slow मैंने इसलिए करवाया क्योंकि audio slow नहीं होता है video को ही एक मातर आप slow कर सकते हो जैसे slow कर लेते हैं उसके बात दोस्तों हमें क्या गरना है यहाँ पर हमें इफेक्ट देखने को मिलेगा तो EQ नाम का इक effect देखने को मिलेगा तो EQ नाम के इस effect पे आपको चले जाना है रिवर्ब नाम का भी effect देखने को मिलेगा इसके जाने के बाद आप हरे एक effect रुपाय गरकर देखले लेना हर सौंग के लिए अलग अलग effect अच्छा लगता है तो यहाँ पर apply करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है यहाँ पर दोस्तों simply आपको extract audio कर लेना है मतलब audio और video अलग कर लेना है उपर का video जो भी है background उसे delete करने के बाद Chrome में जाना है एक अच्छा सा जो है वो सर्च कर लेना है पीछ वाले पार्ट जादा तर सामने आने चाहिए और mix match करना है हर सौंग का एक मिनट से जादा यूज मत करना एक से डेर मिनट उसे जादा यूज मत करना उसी के साथ दोस्तों उसको reverb करना है, slow करना है, पीछ जो है down करना है effect डालना है, effect मैंने यहाँ पे नहीं डाला लेकिन आपको जितना हो सके effect वगड़ा डालके उसे एक नया content बनाना है, एक दमदार content बनाना है अब यहाँ पे मैंने बस आपको यह example दिखाया लेकिन मेरे भाई अभी मैं इसे अच्छे से edit करूँगा मैंने फटा-फट दिखाने के लिए आपको दिखा दिया जो process है वो दिखा दिया, लेकिन अभी मैं अच्छे से edit करूँगा सुकून से बैटके, उसके बाद जो है वीडियो हमारा ready हो जाएगा तो सबसे पहले मैं वीडियो को ready करके आता हूँ यहाँ पर मैंने finally वीडियो को edit कर लिया है उसके बाद दोस्तों क्या करना है आपको जाना है अपने YouTube चैनल पर इस वीडियो को मैंने uploading पर डाल दिया है लेकिन गलती से भी कभी song का नाम मत लिखना जो song आप upload कर रहे हो उसका नाम गलती से भी मत लिखना ना tag में लगाना ना description में डालना उसका नाम डालना ही नहीं है माल लो कि एक song है मन मेरा ठीक है उस song का title है वही नाम है उस song का वो नहीं डालना आपको कुछ और डालना है कभी कभी होश मंद होशी ही है उसका जो line है उस song के अंदर जो line है वो डाल सकते हो उसी के साथ दोस्तो आरक्याट जो सौंग है लूजिंग गेम ठीक है लूजिंग गेम तो मैंने ये डाल दिया ठीक है तो ये दोनों मिला के मैं डाल सकता हूँ टाइटल वगड़ा बना सकता हूँ ताकि कोई अगर सर्च करे तो वो सजिस्ट हो जाएगा लेकिन exactly नाम मत डालना अब जैसे यहाँ पर देख सोывайтесь तो upload हो रहा है मेरे भाई finally यहाँ पर upload होने के बाद checking स्टार्ट हो गया checking जैसे स्टार्ट होता है मैरे भाई соответ देख सिकतो check-in complete होने के बाद हमारा tick mark आ चुका है मतलब ये song पूरी तरह से non copyrighted है इस पर कोई copyright claim नहीं आया और दोस्तों इस song से हम जो पैसा कमाएंगे उससे 100% हमारे पास ही आएगा हमें किसी कोगी देने की ज़रुवत नहीं है अब एक चीज आप ध्यान से सुन लो फुदकना बन करो समझदार बनो, बड़े हो चुके हो तो थोड़ा समझदार बनो यहाँ पर क्या गरना है दो से तीन दिन में आप बस एक song अपलोड करना अच्छे से एडिटिंग वगरा गरके बना के अपलोड करना ठीक है, ऐसा नहीं कि daily के daily कुछ भी डालोगे कच्रा डालोगे, कुछ भी नहीं जितना कम अपलोड करेंगे, उतना ज़्यादा आपका भ्यूज जाएगा यही सिस्टम है, आपको किसी ने बताया नहीं होगा जितना कम अपलोड करेंगे, उतना ज़्यादा आपका भ्यूज जाएगा और उतना ही आपका song भी भाइरल होगा और खुद उतने कम chances होंगे copyright claim के अब ऐसा नहीं है कि हर एक song बिना copyright claim का हो जाएगा किसी ने किसी में आही सकता है किसमत वाली बात है यहाँ पे आप जितना अच्छा edit करोगे उतना अच्छा safe रहोगे तो यहाँ पे तो यह upload कर दिया दूसरा जो option है मेरे भाई adsense को apply करने से पहले adsense apply करने से पहले हर song में आपको है अपना थोपड़ा दिखाना पड़ेगा intro देना पड़ेगा और आपको ऐसे बोलना पड़ेगा कि भाई बहुत मेहनत से मैंने यह एक नया creation ready किया है अगर पिसंद आये तो like करो ताकि YouTube आलो कि यह ना लगे कि भाई तुम दूसरे के माल से पैसा चापना चाहते हो अपना value add करो अपना थोपड़ा दिखाओ facecam दिखाओ यह सब दिखाओ ठीक है तो आपको definitely monetization मिल जाएगा क्योंकि मैंने इससे पहले जो bingo वाला channel है आप सभी को पता होगा उस पे मैंने दबा के जो है इसी तरह से पैसे कमा रहा हूँ ठीक है और तीसरी बात description में आपको इस song का link देखने को मिल जाएगा जो मैंने बनाया है जाके आप उस पूरे song को सुन सकते हो वैसे पहली बार मैंने बनाया तो अच्छा तो नहीं हुआ है उतना लेकिन copyright नहीं आया भाई ये सबसे बड़ी बात है अब आप सब जब बनाओगे तो धीरे धीरे आदत हो जाएगी तो बना सको गया च्छे से अच्छा तो आज के लिए दोस्तों बस इतना ही आपके request पे मैंने ये वीडियो बनाया तो please support करना वीडियो को down मत होने देना तो like करो channel को वीडियो को subscribe करो channel को फिर मिलते किसी नहीं रणीं आप्लिकेशन यहाँ फिर ऐसे किसी धमागेदा टॉपिक के साथ तब तक के लिए बाई बाई